स्टेपर मोटर एक ऐसी डिवाइस है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक गति में बदलती है। यह निश्चित, नियंत्रित क्रम में डीसी इलेक्ट्रिसिटी भेजती है, जिससे रोटेशन होता है। रोटेशन आगे या पीछे की दिशा में हो सकता है, या फिर हम उच्च स्तर के सटीक नियंत्रण, अर्थात हाई प्रिसीजन कंट्रोल के लिए रोटेशन को छोटे छोटे स्टेप्स में नियंत्रित कर सकते हैं। मोटर को वांछित बिंदु पर रोका जा सकता है, या फिर उसी स्थिति में रखा जा सकता है। यह स्टैंडर्ड डीसी मोटर से अधिक एडवांस है, क्योंकि डीसी मोटर लगातार केवल एक ही दिशा में बहती है। इसलिए ऑटोमेशन और मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में स्टेपर मोटर्स अधिक उपयोगी है, क्योंकि वे प्रिसिशन कंट्रोल ऑफ़र करती हैं। इसलिए हम देखते हैं कि 3D प्रिंटर, सीएनसी मशीनों, प्रिंट स्कैनर से लेकर प्रिसिशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम के इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व तक में सभी जगह स्टेपर मोटर का प्रयोग हो रहा है। आप डीसी और एसी मोटर्स की कार्य प्रणाली के बारे में हमारी पिछली वीडियोस देखकर सीख सकते हैं। लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मोटर एक मोटर ड्राइवर से जुड़ी होती है, जिसमें कुछ इलेक्ट्रॉनिक स्विच होते हैं, जो बड़ी तेज़ी से ऑन या ऑफ़ हो सकते हैं। कंट्रोलर यह तय करता है कि स्विच कब ऑन या ऑफ़ होंगे। ऐसा करने के लिए यह कुछ कोड फॉलो करता है। ड्राइवर आमतौर पर उसी एप्लीकेशन के लिए डिज़ाइन किया गया एक विशेष सर्किट बोर्ड होता है और कंट्रोलर कोई पीएलसी यूनिट या फिर कोई साधारण और सस्ता सा आर्डिनो हो सकता है। स्विच के कारण बिजली मोटर कॉइल में पल्स के रूप में बहती है। हम थोड़ी ही देर में इसे देखेंगे। हर पल्स पर मोटर एक स्टेप घूमती है। एक आम स्टेपर मोटर को 200 स्टेप चलने के लिए डिज़ाइन किया जाता है। इसका मतलब हुआ कि शाफ्ट के पूरे एक रोटेशन के लिए 200 पल्स की ज़रूरत होगी। एक पूरा रोटेशन 360 डिग्री का होगा। तो यदि ऐसा होने में 200 स्टेप लगते हैं तो 360 में 200 का भाग देने से पता चलता है कि हर स्टेप में शाफ्ट 1.8 डिग्री घूमेगा। स्विचिंग की गति और स्विचों को जिस क्रम में नियंत्रित किया जाता है, उससे घूमने की गति और दिशा निर्धारित होती है। अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के बारे में और अधिक सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए किसी भी वीडियो को देखें। और मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूँगा। हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन और engineering Mindset dot com पर फॉलो करना न भूलें।